नमस्कार साथियों, बहुत बहुत स्वागत है आपका Employments Point में। आज हम बात करने वाले हैं LIC में जो वैकेंसी आई है असिस्टेंट एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर की, AAO की जो वैकेंसी आई हुई है LIC में, LIC यानी life insurance corporation of India में ये जो वैकेंसी आई है ये आई है जर्नलिस्ट ऑफिसर की, IT officer की, चार्टर्ड अकाउंटेंट की, एक्चुअल ऑफिसर की और राजभाषा अधिकारी की। जो जर्नलिस्ट की वैकेंसी आई है उसके लिए आप किसी भी सब्जेक्ट में ग्रेजुएट हैं आप आवेदन कर सकते हैं। IT के लिए थोड़ी सी पोस्ट स्पेसिफिक क्वालिफिकेशन मांगी गई है। वहीं चार्टर्ड अकाउंटेंट के लिए, एक्चुअल के लिए और राजभाषा के लिए भी पोस्ट के अकॉर्डिंग क्वालिफिकेशन मांगी गई है। लेकिन जो जर्नलिस्ट की वैकेंसी आई है, सबसे ज़्यादा वैकेंसी आई है, उनके लिए आप किसी भी सब्जेक्ट में ग्रेजुएट हैं आप आवेदन कर सकते हैं। तो आज हम आपको बताएंगे इन वैकेंसी के बारे में, पे एज क्वालिफिकेशन के बारे में, सिलेक्शन प्रोसीजर के बारे में, इसके अलावा आप आवेदन कैसे कर सकते हैं और भी बहुत सारी जानकारी हम आपको इस वीडियो में देने वाले हैं। तो आप इस वीडियो एंड तक अवश्य देखना। लेकिन उससे पहले अगर आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, क्योंकि यहाँ मिलती है सही जानकारी बिल्कुल सरल भाषा में। चलिए शुरू करते हैं।
सब्सक्राइब कीजिए Employments Point चैनल को और पाइए गवर्नमेंट जॉब्स की लेटेस्ट अपडेट्स और साथ ही बेल आइकन को प्रेस करना न भूलें।
तो साथ ही वैकेंसी आई है LIC में असिस्टेंट एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर की, AAO की, और ये वैकेंसी है जर्नलिस्ट की। इसके अलावा IT officer की, चार्टर्ड अकाउंटेंट की, एक्चुअल ऑफिसर की और राजभाषा अधिकारी की। ये जो वैकेंसी है इनके लिए इंडियन सिटीजन अप्लाई कर सकते हैं। आप किसी भी राज्य के निवासी हैं आप आवेदन कर सकते हैं। ये वैकेंसी ऑल इंडिया लेवल पर है, तो आप किसी भी राज्य के निवासी हैं आप आवेदन कर सकते हैं। बात कर लेते हैं वैकेंसी की, तो वैकेंसी आई है 590, इनमें से AAO journalist की है 350, वहीं AAO IT की आई है 150, 50 वैकेंसी आई है AAO CA की, वहीं एक्चुअल की वैकेंसी आई है 30, 10 वैकेंसी आई है राजभाषा अधिकारी की। टोटल वैकेंसी है 590। इन टोटल वैकेंसी में से SC की वैकेंसी आई है 92, ST की है 58, OBC की है 144, EWS की आई है 59 और सामान्य की वैकेंसी है 237। बात करें PH के रिजर्वेशन की, तो लोकोमोटर डिसेबिलिटी के लिए 6 वैकेंसी आई है, विजुअल इंपेयर्ड के लिए 6 आई हैं, हियरिंग इंपेयर्ड के लिए 6 आई हैं और इंटेलेक्चुअल डिसेबिलिटी, मल्टीपल डिसेबिलिटी के लिए 6 वैकेंसी आई हैं। इस प्रकार 24 वैकेंसी आई हैं PH candidate के लिए और हमारी ओवरऑल वैकेंसी है 590, जिसमें सबसे ज़्यादा जर्नलिस्ट की जो वैकेंसी आई है वो आई है 350। अब बात कर लेते हैं शेड्यूल ऑफ इवेंट्स की, तो 2 मार्च 2019 से फॉर्म भरना शुरू हो चुके हैं और लास्ट डेट है 22 मार्च 2019। 2 मार्च से लेकर 22 मार्च तक ऑनलाइन आप आवेदन कर सकते हैं। वहीं बात करें हम कॉल लेटर की, तो कॉल लेटर आपके आ जाएंगे 22 अप्रैल को, एक महीने बाद ही, यानी 22 मार्च को फॉर्म एंड होंगे और एक महीने बाद कॉल लेटर आ जाएंगे। 4 और 5 मई को आपका एग्जाम होगा प्री, वहीं 28 जून को एग्जाम होगा आपका मेन। तो 4 और 5 मई को प्री एग्जाम है और 28 जून को मेन एग्जाम है। अब बात कर लेते हैं एज लिमिट की और एजुकेशन क्वालिफिकेशन की, तो एज और एजुकेशन क्वालिफिकेशन 1/3/2019 यानी 1 मार्च 2019 को काउंट होगी। एज मिनिमम 21 साल है, मैक्सिमम है 30 साल, यानी आपका जन्म 2/3/1989 से लेके 1/3/1998 के बीच में हुआ होना चाहिए। ये दोनों डेट्स में शामिल हैं।
SC ST को 5 साल की, OBC को 3 साल की, PH candidate को 10 साल की। इसके अलावा जो LIC के कंफर्म एम्प्लॉय हैं उनको 5 साल का रिलैक्सेशन दिया जाएगा। बात कर लेते हैं एजुकेशन क्वालिफिकेशन की, तो AAO journalist के लिए आपके पास बैचलर डिग्री होनी चाहिए किसी भी डिसिप्लिन में। आप किसी भी विषय में स्नातक हैं आप आवेदन कर सकते हैं। आप BA हैं, BSc हैं, BTech हैं, MTech हैं, BCA हैं, या फिर कोई भी डिग्री आपके पास है आप आवेदन कर सकते हैं। वहीं बात करें हम AAO IT की, तो इसके लिए आपके पास ग्रेजुएशन की डिग्री होनी चाहिए इंजीनियरिंग में, कंप्यूटर साइंस में, IT में या इलेक्ट्रॉनिक्स में, या फिर आप MCA हो या फिर आपने MSc कर रखी हो कंप्यूटर साइंस से। तो या तो BTech आप हो कंप्यूटर साइंस में, IT में, इलेक्ट्रॉनिक्स में, या फिर आपने MCA कर रखी हो या फिर आपने MSc कर रखी हो कंप्यूटर साइंस से। बात करें हम AAO chartered accountant की, तो assistant administrative officer chartered accountant के लिए आपके पास बैचलर डिग्री होनी चाहिए, साथ ही आपके पास चार्टर्ड अकाउंटेंट का सर्टिफिकेट होना चाहिए और आप एसोसिएट मेंबर होनी चाहिए chartered accountant institute of India की। बात करें हम AAO actuarial की, तो इसके लिए आपके पास बैचलर डिग्री होनी चाहिए किसी भी डिसिप्लिन में और साथ ही आपने कंपलसरी पेपर CT1, CT5+4 पास किया हो या इससे ज़्यादा पेपर पास किए हों जो परीक्षा आयोजित कराई जाती है institute of actuary of India द्वारा या फिर institute and faculty of actuary UK द्वारा। टोटल 6 या इससे ज़्यादा पेपर आपने पास किए हुए हों 1 मार्च 2019 को। इसके अलावा आपके पास मेंबरशिप होनी चाहिए इसी संस्थान की। बात करें अगर हम AAO राजभाषा की, यानी असिस्टेंट एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर राजभाषा की, तो आपके पास मास्टर डिग्री होनी चाहिए हिंदी में या फिर हिंदी ट्रांसलेशन में with English as a one of the subject at bachelor degree level. तो आपने हिंदी से MA कर रखी हो और इंग्लिश आपके पास रहा हो BA में, या फिर आपने MA कर रखी हो इंग्लिश से और हिंदी रहा हो एज ए सब्जेक्ट आपके पास ग्रेजुएशन लेवल पर, या फिर आपने PG कर रखा हो संस्कृत में और इंग्लिश हिंदी आपके पास सब्जेक्ट के रूप में रही हो BA में। तो या तो आपने MA Hindi से कर रखा हो या MA English से कर रखा हो और आपके पास दूसरा जो सब्जेक्ट है वो ग्रेजुएशन में हो, या फिर आपने MA कर रखी हो संस्कृत से और हिंदी इंग्लिश आपके पास बैचलर डिग्री लेवल पर रही हो, तब भी आप आवेदन कर सकते हैं। और ये सभी योग्यता आपके पास 1 मार्च 2019 को होनी चाहिए। जिन कैंडिडेट के पास ये नहीं है वो आवेदन के पात्र नहीं है। बात कर लेते हैं वेतन आपको कितना मिलने वाला है, तो 32,795 प्लस अलाउंसेज मिलेंगे आपको स्टार्टिंग में। ग्रुप ए सिटी में आपकी सैलरी स्टार्टिंग में होगी लगभग 56,000 रुपये महीने और ये आगे भी बढ़ती जाएगी। इसके अलावा बहुत सारी सुविधाएं LIC द्वारा आपको दी जाएंगी। अगर हम बात करें सर्विस कंडीशंस की, तो आपको पूरे भारत में कहीं भी सेवा के लिए भेजा जा सकता है और आपको वहीं सेवा करनी होगी। प्रोबेशन की अगर हम बात करें तो आपको 1 साल के प्रोबेशन पर रखा जाएगा और ये प्रोबेशन पीरियड आगे भी बढ़ाया जा सकता है। आपकी सेटिस्फैक्ट्री जॉब परफॉर्मेंस होने पर ही आपको परमानेंट किया जाएगा। गारंटी बॉन्ड की अगर हम बात करें तो आपसे एक 2 लाख रुपए का बॉन्ड भरवाया जाएगा कि आप कम से कम 4 साल LIC में सेवा देंगे, उसके बाद ही आप नौकरी छोड़ सकते हैं। अगर आप उससे पहले नौकरी छोड़ते हैं आपके 2 लाख रुपए जब्त कर लिए जाएंगे। बात कर लेते हैं एप्लीकेशन फीस की, तो application fees SC ST PH candidate के लिए है 100 रुपये, वहीं बाकी कैटेगरी के कैंडिडेट के लिए है 600 रुपये। जो ट्रांजैक्शन चार्ज है वो आपको अलग से देने होंगे। तो SC ST PH candidate को 100 रुपये जमा कराने हैं, वहीं बाकी कैंडिडेट को जमा कराने हैं 600 रुपये। तो ये तो बात हो गई फीस की। अब बात कर लेते हैं आवेदन करने की। तो एप्लीकेशन फॉर्म ऑनलाइन है, आप LIC India की वेबसाइट से आके भर सकते हैं। साथ ही हमने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया है, तो आप वहां से भी भर सकते हैं। पहले आप रजिस्ट्रेशन करेंगे, उसके बाद आप फीस जमा करेंगे, उसके बाद आप डॉक्यूमेंट्स अपलोड करेंगे। जो डॉक्यूमेंट आप अपलोड करेंगे उसमें सिग्नेचर अपलोड करेंगे, फोटोग्राफ अपलोड करेंगे, लेफ्ट थंब इंप्रेशन और एक हाथ से लिखा हुआ डिक्लेरेशन अपलोड करेंगे जो आप अपनी हैंड राइटिंग में लिखेंगे, जिससे बाद में उसका मिलान किया जा सके। और एप्लीकेशन रजिस्ट्रेशन के लिए आप सबसे पहले जाएंगे LIC India की वेबसाइट पर, वहां जाके आप कैरियर सेक्शन, वहां आप recruitment of assistant administrative officer 2019 पर क्लिक करके न्यू रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करके रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं और रजिस्ट्रेशन होने के बाद लॉगिन करके फॉर्म भर सकते हैं। साथ ही हमने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, आप वहां जाके भी ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। वहीं जब आपका रजिस्ट्रेशन हो जाएगा उसके बाद आप फीस जमा करेंगे। फीस जमा जब आप करेंगे तो ऑनलाइन आप जमा करने के बाद उसका प्रिंट आउट भी निकलवा के अपने पास अवश्य रख लें, ई रिसिप्ट का और एप्लीकेशन फॉर्म का, क्योंकि ये आपसे इंटरव्यू के टाइम पे मांगा जाएगा। तो आप भरे हुए आवेदन पत्र की और जो आपने फीस जमा की है उसकी रसीद की एक कॉपी निकलवा के अपने पास अवश्य रख लें। अब बात कर लेते हैं सिलेक्शन प्रोसीजर की। तो सिलेक्शन प्रोसीजर रहने वाला है उसमें फेज 1 एग्जाम होगा, फेज 2 एग्जाम होगा और उसके बाद होगा आपका इंटरव्यू। तो pre exam, main exam, main exam के बाद होगा इंटरव्यू। प्री एग्जाम सबके लिए कॉमन रहेगा, वहीं जो मेन एग्जाम होगा वो पोस्ट वाइज अलग अलग रहने वाला है, अलग अलग ये एग्जाम होगा और उसके बाद होगा सबका इंटरव्यू। तो अब बात कर लेते हैं सिलेक्शन प्रोसीजर के बारे में विस्तार से। और जब आप ऑनलाइन एग्जामिनेशन के लिए आएंगे तो अपने साथ वैलिड कॉल लेटर लेके आएंगे, फोटो आईडी प्रूफ लेके आएंगे और फोटो आईडी प्रूफ की फोटो कॉपी भी आप लेके आएंगे। अब बात कर लेते हैं सिलेक्शन प्रोसीजर की। तो ये प्री एग्जाम होगा वो सबके लिए कॉमन रहने वाला है, सभी पोस्ट के लिए एक ही एग्जाम कराया जाएगा। इसमें रीजनिंग के 35 क्वेश्चन आएंगे 35 मार्क्स के, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड के 35 क्वेश्चन आएंगे 35 मार्क्स के, और ये दोनों हिंदी और इंग्लिश दोनों भाषाओं में आएंगे। और रीजनिंग और क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड के लिए आपको कम से कम 16 अंक लाने होंगे SC ST वालों को और 18 नंबर लाने होंगे बाकी कैंडिडेट को। प्रत्येक सेक्शन को हल करने के लिए आपको 20 मिनट का समय दिया जाएगा। वहीं इंग्लिश लैंग्वेज का जो क्वेश्चन पेपर आएगा जिसमें ग्रामर होगी, वोकेबुलरी होगी, कॉम्प्रिहेंशन होगा, उसके लिए 30 क्वेश्चन आपको दिए जाने हैं और उसके बदले में 30 मार्क्स आपको मिलेंगे। ये पेपर इंग्लिश भाषा में आएगा, इसमें 9 अंक लाने होंगे कम से कम SC ST वालों को, 10 अंक लाने होंगे बाकी को, 20 मिनट का समय मिलेगा और इसके नंबर मेरिट में नहीं जुड़ेंगे। जो 35-35 नंबर है रीजनिंग और मैथ के वही जुड़ेंगे और उन्हीं के मार्क्स के बेस पर आपको मेन एग्जाम के लिए बुलाया जाएगा। इस पूरे पेपर के लिए समय मिलेगा आपको 1 घंटे का। तो साथियों प्री एग्जाम में 100 क्वेश्चन आएंगे, इनमें से रीजनिंग और मैथ के नंबर जोड़कर मेरिट बनाई जाएगी। इंग्लिश सिर्फ क्वालिफाइंग होगी। जो कैंडिडेट इंग्लिश में पास हो जाएंगे उनकी मैथ और रीजनिंग की मेरिट जोड़ी जाएगी, उसके बेस पर ही एक वैकेंसी के अगेंस्ट 20 गुना कैंडिडेट को मेन एग्जाम के लिए बुलाया जाएगा। अब बात कर लेते हैं मेन एग्जाम की। तो मेन एग्जाम जो होगा वो 300 अंकों का होगा। इसके अलावा आपका एक डिस्क्रिप्टिव टेस्ट भी होगा 25 अंकों का।
दोनों ऑनलाइन आयोजित किए जाएंगे और जो ऑब्जेक्टिव टेस्ट होगा उसके प्रत्येक सेक्शन के लिए अलग अलग टाइम दिया जाएगा और आपको प्रत्येक सेक्शन में भी पास होना होगा। और जो 25 अंक का डिस्क्रिप्टिव टेस्ट होगा वो ऑब्जेक्टिव टेस्ट के बाद आयोजित कराया जाएगा। तो ये डिस्क्रिप्टिव टेस्ट होगा उसमें आपको कंप्यूटर पर टाइप करके अपना जवाब लिखना होगा। अब बात कर लेते हैं जो एग्जाम आयोजित किया जाएगा main exam assistant administrative officer AAO generalist के लिए। तो इसमें पहला पार्ट होगा रीजनिंग का, जिसमें 30 क्वेश्चन आएंगे 90 अंकों के और इसमें SST को 40, वहीं बाकी को 45 अंक लाने होंगे। समय मिलेगा 40 मिनट का। जनरल नॉलेज और करंट अफेयर्स के लिए आपको 30 क्वेश्चन दिए जाएंगे, 60 अंक इसके होंगे। इसमें SST को 27 और बाकी को 30 अंक लाने होंगे। समय मिलेगा 20 मिनट का। तीसरा सेक्शन होगा डाटा एनालिसिस और इंटरप्रिटेशन का, इसके लिए 30 क्वेश्चन आएंगे 90 मिनट के। इसमें SST को 40, वहीं बाकी को 45 अंक लाने होंगे। समय मिलेगा 40 मिनट का। इसके अलावा जो insurance and finance market awareness है उसके 30 क्वेश्चन आएंगे 60 अंकों के। इसमें 27 नंबर लाने होंगे SST को, 30 लाने होंगे बाकी को। 20 मिनट का समय आपको दिया जाएगा। इस प्रकार 120 क्वेश्चन होंगे, 300 अंक होंगे और 2 घंटे का आपको समय दिया जाएगा। वहीं जो पांचवा आपका पेपर होगा वो होगा डिस्क्रिप्टिव टाइप, इंग्लिश लैंग्वेज का, लेटर राइटिंग का और ऐसे का। 2 क्वेश्चन होंगे, 25 अंक होंगे। ये सिर्फ आपको क्वालिफाइंग नेचर का होगा और इसके नंबर फाइनल मेरिट में नहीं जुड़ेंगे। इसमें SST को 9 नंबर और बाकी को 10 नंबर लाने होंगे। आपको आधे घंटे का समय दिया जाएगा, आधा घंटे में आपको टाइप करके लिखना होगा। ये तो बात हो गई जर्नलिस्ट की, जिसके लिए डिग्री वाले कैंडिडेट अप्लाई करेंगे। अब बात कर लेते हैं जो क्वालिफिकेशन बेस्ड पोस्ट आई है, जैसे AAO, IT, chartered accountant और एक्चुअल की। तो इसमें भी सेम रहने वाला है, 120 क्वेश्चन होंगे, 300 अंक होंगे, समय मिलेगा 2 घंटे। इसमें रीजनिंग के 30 क्वेश्चन आएंगे 90 मिनट के और इसमें 40 अंक आपको लाने होंगे SST वालों को, 45 लाने होंगे बाकी कैटेगरी को, समय मिलेगा 40 मिनट का। इसके अलावा जनरल नॉलेज करंट अफेयर्स के 30 क्वेश्चन आएंगे 60 अंकों के, 27 अंक लाने होंगे SST को, 30 लाने होंगे बाकी को, समय मिलेगा 20 मिनट का। वहीं प्रोफेशनल नॉलेज जो आपकी पोस्ट से संबंधित है उसके 30 क्वेश्चन आएंगे, 90 मिनट का समय मिलेगा। इंग्लिश हिंदी दोनों भाषाओं में आने वाले हैं सभी सेक्शन, सिर्फ इंग्लिश को छोड़ के। और इसमें 40 अंक आपको लाने होंगे SST वालों को, 45 लाने होंगे बाकी को, समय मिलेगा 40 मिनट का। वहीं इंश्योरेंस और फाइनेंशियल मार्केट के अवेयरनेस के 30 क्वेश्चन आएंगे 60 मार्क्स के, 27 अंक लाने होंगे SST वालों को, बाकी को लाने होंगे 30, समय मिलेगा 20 मिनट का। वहीं इंग्लिश लैंग्वेज में जो लेटर राइटिंग और ऐसे यानी निबंध और पत्र लेखन जो होगा इंग्लिश में, वो 2 क्वेश्चन आएंगे, 25 मार्क्स इसके लिए दिए जाएंगे। SST वालों को 9 अंक, बाकी को 10 अंक लाने होंगे। आपको आधा घंटे का समय मिलेगा, आपको कंप्यूटर पर ही टाइप करना होगा अपना निबंध और लेटर, और ये सिर्फ क्वालिफाइंग नेचर का होगा, इसके नंबर फाइनल मेरिट में नहीं जुड़ेंगे। और हमारी जो सबसे लास्ट पोस्ट रह गई है वो रह गई है सहायक राजभाषा अधिकारी की, सहायक प्रशासनिक अधिकारी असिस्टेंट एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर राजभाषा की। इसमें 30 क्वेश्चन आएंगे रीजनिंग के, 90 अंक आपको दिए जाएंगे और 40 लाने होंगे SST को, 45 लाने होंगे बाकी को, 30 होंगे GK के, इसमें 60 अंक मिलेंगे, 27 लाने होंगे SST को, बाकी को लाने होंगे 30।
वहीं प्रोफेशनल नॉलेज के 30 क्वेश्चन होंगे, 90 अंक आपको मिलेंगे। 30 के लिए 40 अंक लाने होंगे SC/ST को, 45 लाने होंगे बाकी को। समय इनके लिए 40 मिनट, 20 मिनट, 40 मिनट दिया जाएगा। वहीं फाइनेंशियल मार्केट और इंश्योरेंस से संबंधित प्रश्न आएंगे 30, 60 अंक के होंगे और 27 अंक लाने होंगे SC/ST को, 30 लाने होंगे बाकी को। इस प्रकार 120 क्वेश्चन होंगे, 300 अंक होंगे, समय होगा 2 घंटे का। वहीं हिंदी और इंग्लिश दोनों भाषाओं के लिए आपको 2 क्वेश्चन दिए जाएंगे और इनमें आपको कम से कम 9 अंक SC/ST वालों को, 10 लाने होंगे बाकी को, आधा घंटे का समय मिलेगा। इसमें एक प्रश्न हिंदी का होगा, एक होगा इंग्लिश का, ये भी आपको कंप्यूटर पर टाइप करने होंगे। और ये टेस्ट होगा हिंदी इंग्लिश का, ये क्वालिफाइंग नेचर का होगा, इसके नंबर फाइनल मेरिट में नहीं जुड़ने वाले हैं। जो कैंडिडेट मेन एग्जाम में क्वालिफाई हो जाएंगे उनको इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा। इंटरव्यू जो होगा वो होगा आपका 60 अंकों का। इसमें जनरल OBC candidate को लाने होंगे 30, वहीं SC/ST candidate को लाने होंगे 27। तो साथियों आप इंपॉर्टेंट डेट एक बार फिर सुन लीजिए। ऑनलाइन फॉर्म स्टार्ट होने की डेट है 2 मार्च 2019, लास्ट डेट है 22 मार्च 2019। आपका एग्जाम होगा 4 और 5 मई 2019 को प्री, वहीं 28 जून का होगा मेन एग्जाम। साथियों में उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आया होगा। इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए, क्योंकि यहाँ मिलती है सही जानकारी बिल्कुल सरल भाषा में। धन्यवाद।